सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल बटन को ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो देख सकें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिजीत। आज की वीडियो में मैं आपको मिनी चांदनी को कटिंग से ग्रो करने का बहुत ही आसान सा प्रोसेस बताने वाला हूँ और साथ ही साथ इस वीडियो में आपको डे बाय डे अपडेट भी दूंगा। तो ये जो मेरा मिनी चांदनी का प्लांट आप देख रहे हैं, मैंने इसे भी कटिंग से ही ग्रो किया था। तो इस वीडियो में जो मैं आपको प्रोसेस बताने वाला हूँ उसके ज़रिए आप किसी भी मौसम में अपनी कटिंग को ग्रो कर सकते हैं, चाहे वो गर्मी हो या सर्दी। तो चलिए इनकी कटिंग को ग्रो करने का प्रोसेस सीखते हैं। तो सबसे पहले हमने कुछ इस तरह की मिनी चांदनी का कटिंग ले रखा है, जिसमें हम कटिंग को तैयार करेंगे तो लगभग सात से आठ इंच इतनी कटिंग हमें मिल जाएगी। तो चलिए अब हम इसके निचले भाग को सबसे पहले 45 डिग्री पे कट कर लेते हैं। तो चलिए अब हम इनके ऊपर के भाग को भी कट कर लेते हैं। तो आप हो सके तो मल्टी ब्रांच वाली कटिंग लीजिए, जिससे ग्रोथ होने के बाद इसका जो शेप आएगा बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसीलिए मैंने इस तरह से मल्टी ब्रांचेस वाली कटिंग ली है और कुछ इस तरह से इनकी जितनी भी लीव्स हैं उनको आपको हटा देना है, क्योंकि लीव्स रहेगी तो इनमें से एक्स्ट्रा एनर्जी लेगी और हमारी जो कटिंग है ख़राब हो जाएगी, इसीलिए हम लीव्स वाला पोर्शन को हटा देते हैं। तो देखिए हमारी जो कटिंग है वो तैयार हो चुकी है। अब इस कटिंग को लगाने के लिए हम सॉइल मिक्स की बात कर लेते हैं। सॉइल मिक्स में हम एक साल सड़ी हुई पुरानी गोबर की खाद ले रहे हैं, जिसमें से किसी भी तरह की स्मेल ना है, इस तरह से बिल्कुल काली दिखनी चाहिए। तो ये हम 20 परसेंट ले रहे हैं। बाकी ये जो हम सैंड ले रहे हैं वो 40 परसेंट ले रहे हैं और बाकी जो गार्डनिंग सॉइल ले रहे हैं वो हम 40 परसेंट ले रहे हैं। यानी हम सैंड और मिट्टी को, गार्डन सॉइल को सेम क्वांटिटी में ले रहे हैं। और अब हम इनको अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इस कटिंग को लगाने के लिए पाँच इंच का पॉट ले रहे हैं और देखिए इसमें नीचे बहुत सारे ड्रेनेज होल हैं, तो जिससे एक्स्ट्रा वाटर है आसानी से निकल जाए। तो अब हम सॉइल मिक्स को पॉट में भर लेते हैं। अब हम इस कटिंग को पॉट में बीचों बीच अच्छे से मिट्टी में लगा देंगे। तो आपको कुछ इस तरह से आराम से सेंटर में इस कटिंग को लगाना है और ध्यान रहे ज़्यादा तेज़ी से पुश नहीं करना है, नहीं तो कटिंग हमारी टूट सकती है। और फिर उसके बाद मिट्टी से हम इसको अच्छे से दबा देंगे। कटिंग को पॉट में लगाने के बाद अब हम इसे अच्छे से पानी दे देंगे। कटिंग को भी अच्छे से पानी दे देंगे और इसकी मिट्टी में इतना पानी देंगे कि पॉट के नीचे तल तक पहुंच जाए, क्योंकि पहली बार हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी देना होता है क्योंकि मिट्टी ड्राई होती है। पानी देने के बाद अब हमने जो कटिंग लगाई है उसको एक पॉलीथीन से कवर करेंगे। पॉलीथीन से कवर आपको कुछ इस तरह से करना है कि इसमें किसी भी तरह से एयर ना जाए। तो इसको कवर करने के बाद हम ऊपर से इसको डोरी से बांध भी देंगे ताकि इसमें किसी भी तरह से एयर ना जाए या इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो। इसीलिए हम ऐसा कर रहे हैं क्योंकि ये जो कटिंग मैं लगा रहा हूँ समर के मौसम में ग्रो कर रहा हूँ। अगर हम विंटर में ग्रो करते तो हमें पन्नी से कवर करने की ज़रूरत ना पड़ती। अब हम इस पॉट को खुली जगह में छाँव में रखेंगे।
cutting को लगाए आज पूरे आठ दिन हो चुके हैं और अब हम इस पन्नी को ओपन करके देखेंगे। तो आठवें दिन आप देख सकते हैं हमारी जो cutting है उसमें ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, छोटी-छोटी पत्तियां आना शुरू हो गई हैं। तो मैं बीच-बीच में दो-दो दिन पे एक बार पन्नी को खोल करके इस पे स्प्रेयर की सहायता से पूरी स्टेम को और पूरे मिट्टी को अच्छे से पानी भी देता था ताकि इसमें ड्राई ना हो और बिल्कुल अच्छे से इसमें ग्रोथ होता। तो स्प्रेयर की सहायता से हम इसको अच्छे से पानी देंगे पूरा ऊपर से नीचे तक और मिट्टी में भी अच्छे से पानी देंगे। और फिर उसके बाद हम फिर इसे पॉलीथीन से कवर करके फिर शेडी एरिया में रख देंगे। चांदनी की cutting को लगाए आज पूरे 20 दिन हो चुका है। तो 20वें दिन आप देख सकते हैं इनकी जो लीव्स हैं काफ़ी बड़ी-बड़ी हो चुकी हैं, पॉलीथीन के अंदर से ही दिखाई दे रही हैं। तो ये देखिए पॉलीथीन हटाने पे हमको बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाई दे रहा है। तो आप इनकी लीव्स देख सकते हैं काफ़ी हेल्दी तरीके से ग्रो कर रही हैं। और ये जो हमारा चांदनी का प्लांट है जो ग्रो कर रहा है तो इसको आपको ध्यान रखना है, अभी भी इनको आपको डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है वरना इनकी लीव्स जल के ख़राब हो जाएंगी। आपको ध्यान रखना है जब तक कि इनकी जो ब्रांचेस है लगभग तीन से चार इंच के ना हो जाएं तब तक कि आप इनको खुले में ना रखिए, अभी इनको आपको ढक के ही रखना है। फिर से हमें इस cutting को अच्छे से पानी देना है, इनके पॉट में भी अच्छे से पानी देना है। उसके बाद इन्हें पॉलीथीन से फिर से कवर करके फिर से हम शेडी एरिया में ही रख देंगे। आज हमारे मिनी चांदनी के प्लांट को लगाए हुए पूरे 45 डेज़ हो चुके हैं, यानी 45 दिन हो चुके हैं। और ये देखिए पॉलीथीन को हटाने के बाद हमारा जो मिनी चांदनी का प्लांट है उसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हो चुकी है। और इसकी जो लीव्स हैं वो भी अब काफ़ी अच्छे से बढ़ चुकी हैं, इनकी ब्रांचेस भी लगभग तीन से चार इंच की हो चुकी हैं और काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। ये देखिए यहाँ पे ऊपर साइड पे भी आपको रूट्स दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब है कि अंदर सॉइल में भी इनकी रूट्स अच्छे से डेवलप हो चुकी हैं। तो प्लांट को लगाना बहुत ही आसान है, बस आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके एरिया में टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है समर के टाइम में तो आप इनको डायरेक्ट सनलाइट में ना रखिए जब तक कि ये और ज़्यादा घने ना हो जाए, क्योंकि एकदम से अचानक से ये प्लांट अगर जब सनलाइट में जाता है तो स्ट्रेस में आके ये जो जितनी भी लीव्स आई हैं सब बर्न हो जाएंगी। तो आपको धीरे-धीरे इनको पहले हल्के शेड में रखना है, फिर हल्की सी धूप वाली जगह पे, फिर उसके बाद फुल सनलाइट में रखना है। तो इस तरह से आपका प्लांट अच्छे से ग्रो करता रहेगा और आपका प्लांट हेल्दी रहेगा। तो आप एक साल तक इनसे फ्लावरिंग भी इसी पॉट में ले पाएंगे, आप को किसी पॉट को चेंज करने की ज़रूरत नहीं। जब प्लांट के पॉट में रूट बॉन्डिंग ज़्यादा दिखने लगे यानी रूट्स ज़्यादा हो जाएं तब आप इनको अदर बड़े पॉट में शिफ्ट कर सकते हैं। तब तक कि आप इनको इसी पॉट में रहने दीजिएगा, अच्छे से ग्रो होने दीजिएगा। इसके अलावा मैंने मिनी चांदनी पे ज़्यादा फ्लावरिंग का वीडियो भी आपको दे रखा है, उस वीडियो को अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो इस तरह से आपके प्लांट पे भी ढेर सारी फ्लावरिंग होगी। तो cutting से मिनी चांदनी को ग्रो करने का ये प्रोसेस आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, टेक केयर, बाय बाय।